नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Apni Class में। दोस्तों, इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी को आपके Punjab board कक्षा ग्यारहवीं में जो 20 March 2021 को पंजाबी इलेक्टिव का पेपर होना है, इसका मैं आपको एक बिल्कुल real पेपर बताऊंगा। दोस्तों, आप मेरा विश्वास कीजिए, मैं आपसे 100 परसेंट गारंटी लेकर कहता हूं कि मैं जो आपको इस पेपर के अंदर प्रश्न बताऊंगा, आपको वही सेम टू सेम प्रश्न कल आपके पंजाबी इलेक्टिव के एनुअल एग्जाम में देखने को मिलेंगे। दोस्तों तो चलिए देखते हैं इस पेपर को। तो आप देख सकते हैं हमारे इस पेपर के अंदर पहला जो प्रश्न है, इसमें आपको शुरुआत के अंदर एक एक नंबर के छोटे छोटे प्रश्न हैं वो देखने को मिलेंगे। तो देखिए पहले का जो पहला प्रश्न है वो आपको इस प्रकार से रहेगा, उसी के आगे दूसरा प्रश्न, तीसरा प्रश्न, चौथा प्रश्न और पांचवा प्रश्न। दोस्तों यहाँ पर मैं आपको एक बात कहना चाहूँगा कि कृपया करके आप एक कॉपी और पेन ले लीजिए और मैं आपको जितने भी प्रश्न बताते जा रहा हूँ आप इन प्रश्नों को अपनी कॉपी पर नोट करते जाइए। तो चलिए आगे देखते हैं, हमारे पास में अब छठा प्रश्न आता है, उसी के आगे सातवां प्रश्न, आठवां प्रश्न है, उसी के आगे नौवां प्रश्न और दसवां प्रश्न। दोस्तों ये हमारे पास में एक से लेकर के जो दस तक के प्रश्न थे, ये हमारे पास में छोटे छोटे एक एक नंबर के प्रश्न थे। अब हम देखते हैं बड़े बड़े प्रश्न जो कि दो दो नंबर के होंगे। तो देख सकते हैं इस पेपर का जो दूसरा प्रश्न है वो इस प्रकार से रहने वाला है। देखिए दूसरे का जो पहला है इसमें आपको कुछ इस प्रकार से यहाँ पे स्टांजा दिया गया है, आपको बताना है कि इसका अर्थ क्या होगा। उसी के आगे दूसरे का दूसरा है, दूसरे का तीसरा है, उसी के आगे दूसरे का चौथा प्रश्न है, आपको दिखा देता हूं दोस्तों। ये हमारे पास में क्या है, दूसरे का चौथा प्रश्न है। और दोस्तों मैं आपको इस पेपर के अंदर जितने भी प्रश्न बता रहा हूँ, ये जो Punjab शिक्षा बोर्ड ने कक्षा ग्यारहवीं के अंदर पंजाबी इलेक्टिव का 2021 के अंदर जो नया सिलेबस जारी किया है, उसी के अकॉर्डिंग ये सभी क्वेश्चन तैयार किए गए हैं। यानी कि दोस्तों आपको इस पेपर के अंदर हर क्वेश्चन न्यू सिलेबस के अकॉर्डिंग मिलेगा। तो आगे देख सकते हैं हमारे पास में तीसरा प्रश्न आता है। दोस्तों तीसरे प्रश्न के अंदर आपको तीन पॉइंट दिए होंगे। कितने पॉइंट दिए होंगे दोस्तों? तीन पॉइंट दिए होंगे। तो अब हम आगे देखते हैं इस पेपर के चौथे प्रश्न को। तो दोस्तों देख सकते हैं ये हमारे पास में क्या है, चौथा प्रश्न है जो कि आपके छः नंबर का रहने वाला है। दोस्तों चौथे प्रश्न की खासियत यह है कि इसमें आपको अथवा का प्रश्न है वो भी देखने को मिल जाएगा। यानी कि दोस्तों जो आपको प्रश्न अच्छी तरह से आता हो आप वही कीजिए, आपको यहाँ पे पूरे नंबर मिलने वाले हैं। तो आगे हमारे पास में पांचवा प्रश्न आता है। दोस्तों पांचवें प्रश्न के अंदर आपको टोटल चार प्रश्न देखने को मिलेंगे, जैसे कि पहला प्रश्न, दूसरा प्रश्न, तीसरा प्रश्न और चौथा प्रश्न। और दोस्तों जो पांचवा प्रश्न है वो हमारे पास में टोटल पंद्रह नंबर का रहने वाला है। तो आगे चलते हैं, अब हमारे पास में छठा प्रश्न आता है। तो देख सकते हैं दोस्तों छठे प्रश्न के अंदर हमारे पास में तीन पॉइंट दिए गए हैं, आपको तीनों पॉइंटों के उत्तर देने हैं और आपको पूरे दस नंबर मिल जाएंगे। आगे हमारे पास में सातवां प्रश्न आता है। तो सातवें का जो पहला है वो इस प्रकार से रहेगा। दोस्तों यहाँ पर मैं आपको कहना चाहूँगा, यदि आप इन प्रश्नों को अपनी कॉपी पर नहीं लिख रहे हो तो कृपया करके इस वीडियो का स्क्रीनशॉट है वो ले लीजिए। इससे होगा यह कि आपके मोबाइल में ये सभी के सभी क्वेश्चन हैं उनकी फोटो आ जाएगी। तो आगे देख सकते हैं सातवें का दूसरा, सातवें का तीसरा और सातवें का चौथा प्रश्न। उसी के आगे हमारे पास में आठवां प्रश्न आता है, जिसमें आठवें का पहला इस प्रकार से रहेगा दोस्तों। उसी के आगे हमारे पास में आठवें का दूसरा आता है। देख सकते हैं दोस्तों ये हमारे पास में क्या है, आठवें का दूसरा प्रश्न है। दोस्तों तो इस प्रकार से मैंने आपको इस वीडियो के अंदर आपके Punjab board कक्षा ग्यारहवीं में जो 20 March 2021 को पंजाबी इलेक्टिव का पेपर होना है उसका मैंने आपको एक बिल्कुल real पेपर बताया। दोस्तों यदि आपको ये क्वेश्चन अच्छे लगे हों तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और साथ ही यदि आपका कोई ऐसा फ्रेंड है जो कि आपके साथ क्लास इलेवन में पढ़ता हो और उसका भी 20 March को पंजाबी इलेक्टिव का पेपर होना हो तो उसको भी ये वीडियो शेयर कर दो।
दोस्तों तो अब इस वीडियो में तो इतना ही था। अब मिलते हैं किसी अन्य वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।